हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत की प्रमुख फसलें और उनके उत्पादक राज्य को लेकर। बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट ये भी रहेगा, इससे पहले भी हम लोग कई पार्ट कर चुके हैं और सब में हमने बहुत ही महत्वपूर्ण सवालों पर चर्चा की है। तो आज के सेशन में हम लोग बात करेंगे बहुत ही अच्छे अच्छे सवाल। तो आइए स्टार्ट करते हैं सवाल नंबर एक से। भारत में आम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? भारत के कौन से राज्य में आम सबसे ज्यादा उत्पादित किया जाता है? तो ध्यान रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा ये। उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा आम का उत्पादन होता है। कहाँ पे? उत्तर प्रदेश राज्य में सबसे ज्यादा आम उत्पादित किया जाता है। आइए इसको हम विस्तार से भी जान लेते हैं थोड़ा सा। तो भारत में आम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य यूपी है और इसे फलों का राजा कहा जाता है आम को। यह भारत का राष्ट्रीय फल भी है। भारत आम का विश्व में सबसे अधिक उत्पादन और निर्यातक देश माना जाता है। आम के पेड़ में द्विलिंगी व एकलिंगी नर पुष्प एक ही पेड़ पर पैदा होते हैं। इसके पके फल से विटामिन ए और विटामिन सी आपको प्राप्त होता है। ठीक है, प्रति हेक्टेयर गेहूं की पैदावार में कौन सा राज्य सबसे आगे है? देखिए, प्रति हेक्टेयर गेहूं की पैदावार बात की जाएगी तो आपके दिमाग में पंजाब आता है, जो कि गलत है। आपका आंसर होगा एमपी। वर्तमान में एमपी प्रति हेक्टेयर गेहूं की सर्वाधिक पैदावार करता है, ध्यान रखिएगा। देश में कुल 16 राज्य हैं जिनमें गेहूं का उत्पादन अच्छा होता है। कुल उत्पादन की बात की जाए तो उत्तर प्रदेश पहले स्थान पे आता है, जबकि प्रति हेक्टेयर गेहूं उत्पादन की बात की जाए तो एमपी का पहला स्थान है। आप इसे ध्यान में रखिएगा। महाराष्ट्र में निम्नलिखित में कौन सी एक फसल श्वेत स्वर्ण के रूप में जानी जाती है? महाराष्ट्र में निम्नलिखित में कौन सी एक फसल है जिसे आप श्वेत स्वर्ण के रूप में जानते हैं? सवाल नंबर तीन रहेगा। उत्तर की बात करेंगे, आपका जवाब यहाँ पे क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। ठीक है, श्वेत स्वर्ण के रूप में आप कपास को जानते हैं। महाराष्ट्र में फिलहाल बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल रहेगा। महाराष्ट्र में काली मिट्टी का व्यापक विस्तार है, जो कपास की कृषि के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी मानी जाती है। कपास को ही महाराष्ट्र में श्वेत स्वर्ण का नाम दिया जाता है। निम्नलिखित में कौन सर्वाधिक अमरूद का उत्पादन करने वाला राज्य है? निम्नलिखित में कौन है जो सबसे ज्यादा अमरूद का उत्पादन करता है? तो ध्यान रखिएगा, एमपी सबसे ज्यादा अमरूद का उत्पादन करता है। भारत में सबसे बड़ा अमरूद उत्पादक राज्य एमपी है। अमरूद की सफल खेती उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय जलवायु में सफलतापूर्वक की जा सकती है। अमरूद का फल वृक्षों की बागवानी में एक महत्वपूर्ण स्थान है और इसमें विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। इसमें जैम, जेली, नेक्टर, ये सब चीजें आपको मिलती हैं। धान का प्रसिद्ध खैरा रोग, इसका कारण क्या है? पांच नंबर रहेगा। उत्तर की बात करेंगे, जस्ता की कमी।
धान में खैरा रोग जस्ता नामक पोषक तत्व की कमी के कारण होता है। यह केवल उन मृदाओं में ही उत्पन्न होता है जिसमें इन पोषक तत्वों का अभाव होता है तथा यह रोग उन मृदाओं में भी पाया जाता है जिन मृदाओं में जिंक की उपस्थिति होने पर भी मृदा क्षारता या किसी अन्य कारणों से या पोषक तत्व पौधों को उपलब्ध नहीं हो पाता। क्लियर? चलिए, छोटी इलायची का सबसे ज्यादा उत्पादन कहाँ पे होता है? कौन सा राज्य है जो छोटी इलायची का उत्पादन ज्यादा करता है? उत्तर की बात करेंगे, केरला हो जाएगा। इसे मसालों का बगीचा भी कहते हैं आप। दुनिया के करीब साठ फीसदी मसालों की सप्लाई भारत से ही होती है। मसालों की रानी छोटी इलायची अपनी मनमोहक सुगंध और स्वाद के लिए दुनिया भर में मशहूर है। देश में केरल छोटी इलायची का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य माना जाता है। इसके अलावा आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक ये सब भी इसका उत्पादन करते हैं। निम्नलिखित में कौन सी एक खरीफ की फसल है? मसूर, अलसी, सरसों, सोयाबीन। सात नंबर के उत्तर की बात करेंगे, आपका जो जवाब होगा वो डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? डी हो जाएगा। ऋतुओं के आधार पर भारतीय फसलों को मुख्यतया तीन भागों में बांटा गया है। पहला रबी, दूसरा खरीफ, तीसरा जायद। रबी में कौन सी फसलें आती हैं? मसूर, अलसी, सरसों। खरीफ में कौन सी फसलें आती हैं? सोयाबीन, धान आदि। जायद में तरबूज, ककड़ी, खरबूज, खीरा ये सब आते हैं। बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, मैंने तो केवल दो तीन लिखे हैं, और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। निम्नलिखित में कौन सा एक गेहूं की फसल का रोग है? इनमें से कौन सा है? तो रस्ट, ध्यान रखिएगा, ये गेहूं की फसल का रोग है। रस्ट गेहूं की फसल का रोग है। यह तीन प्रकार का होता है, पीला किट, भूरा किट और काला किट। निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? एक गलत है, उसकी पहचान आपको करनी है। जवाब की बात करेंगे, नीली क्रांति कुक्कुट पालन से संबंधित नहीं है। सुनहरी क्रांति का संबंध उद्यान से है। श्वेत क्रांति का संबंध दुग्ध उत्पादन से है। हरित क्रांति का संबंध कृषि से, कृषि से है, जबकि नीली क्रांति का जो संबंध है वह मछली पालन से है, मत्स्य पालन से है। निम्नलिखित में कौन सा एक भारत में नीली क्रांति से संबंधित है? सवाल नंबर दस रहेगा, टेन रहेगा। उत्तर की बात करेंगे, आपका मछली पालन सही है। भारत में नीली क्रांति का संबंध मछली पालन से है। इसकी शुरुआत पांचवी पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी। इस क्रांति द्वारा मछली उत्पादन में तीव्र बढ़ोतरी हुई है। निम्नलिखित में किसके उत्पादन में एमपी का स्थान राज्य में प्रथम नहीं है? सवाल नंबर ग्यारह रहेगा। उत्तर की बात करेंगे, आपका सी ठीक है, ध्यान रखें आप। दलहन, सोयाबीन और चना के उत्पादन में पूरे भारत में एमपी का पहला स्थान है, लेकिन कपास के उत्पादन में गुजरात पहले स्थान पे आता है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद महाराष्ट्र। इंद्रधनुषी क्रांति का संबंध किससे है? बारह नंबर है। उत्तर की बात करेंगे, सारे ही विकल्प सही हैं। 28 जुलाई 2000 को केंद्र सरकार ने नई राष्ट्रीय कृषि नीति की घोषणा की। इस नीति के तहत इंद्रधनुषी क्रांति की परिकल्पना प्रस्तुत की गई। इसके अंतर्गत प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से कृषि के क्षेत्र से संबंधित सभी प्रकार की क्रांतियों को शामिल किया गया है, जैसे हरित क्रांति, श्वेत क्रांति, पीली क्रांति, नीली क्रांति, सबको। हिमाचल प्रदेश के कृषि विभाग और C S I R T C S I R I H B T के किन दो मसालों का उत्पादन बढ़ाने के लिए साझेदारी हुई है इनके बीच में? तो भैया बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा। तेरह उत्तर की बात करेंगे, आंसर हो जाएगा हींग और केसर। ठीक है भाई, तो केसर और हींग दुनिया के सबसे मूल्यवान मसालों में गिने जाते हैं। भारतीय व्यंजनों में सदियों से हींग और केसर का व्यापक रूप से उपयोग होता आया है। तो ये समझौता हुआ है, ध्यान रखिएगा। फल उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? फलों के उत्पादन के आधार पर अगर हम बात करेंगे तो वर्ल्ड में चाइना नंबर एक पे आता है और चाइना के बाद भारत दूसरे स्थान पे आता है। ठीक है, तो चीन के बाद फल उत्पादन की दृष्टि में अगर हम बात करेंगे तो भारत का दूसरा स्थान है। ठीक है, विश्व के कुल उत्पादन में भारत की फीसदी लगभग 10 परसेंट है। सर्वाधिक लीची का उत्पादन कहाँ पर किया जाता है? सबसे ज्यादा लीची का जो उत्पादन है वह बिहार में किया जाता है। समझ गए भाई, और बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा। चीन के बाद भारत विश्व में लीची का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश माना जाता है। बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा। बिहार में लीची सबसे ज्यादा उत्पादित होती है, जबकि देहरादून को लीची नगरी कहा जाता है। सेंट्रल टोबैको रिसर्च सेंटर आप कहां पर देखते हैं? उत्तर आपका हो जाएगा राजमुंद्री, जरूर ध्यान रखिएगा। केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान की स्थापना 1945 में की गई थी। इसका मुख्यालय राजमुंद्री आंध्र प्रदेश में है। दूध का सबसे अधिक उत्पादन कौन से राज्य में होता है? उत्तर प्रदेश सही है, ध्यान रखिएगा। भारत में दूध का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य यूपी है। उत्तर प्रदेश भारत में टोटल दूध उत्पादन का 17 परसेंट अपने दम पे करता है। नाबार्ड की स्थापना कौन से वर्ष की गई थी? उत्तर की बात करेंगे अठारह सौ बयासी हो जाएगा। नाबार्ड की स्थापना 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी है ना भाई, गलत हो गया, मैंने यहाँ पे गलत बोल दिया है। उन्नीस सौ बयासी में की गई थी। इसका मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है और गोविंदा राजुलू चिंताला ये वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं। अंडे का सर्वाधिक उत्पादन कौन से राज्य में होता है? 19 नंबर के आंसर की बात करेंगे, ए हो जाएगा आंध्र प्रदेश हो जाएगा। विश्व में चीन सर्वाधिक अंडे का उत्पादन करता है, जबकि भारत में आंध्र प्रदेश इसके उत्पादन में आगे है। इसके पश्चात तमिलनाडु, महाराष्ट्र, हरियाणा, पंजाब, यहाँ सब भी अंडे का उत्पादन होता है। भारत में सबसे ज्यादा दाल का उत्पादन कौन सा राज्य करता है? उत्तर हो जाएगा सी, मतलब मध्य प्रदेश।
भारत में सर्वाधिक दाल का उत्पादन एमपी करता है। दलहन उस अन्न को कहा जाता है जिससे दाल बनती है। यह वनस्पति जगत में प्रोटीन का मुख्य स्रोत है। मटर, चना, मसूर, राजमा, उड़द, ये सब आपको इसके एग्जाम्पल दिखाई पड़ते हैं। लहसुन का सर्वाधिक उत्पादन कौन से राज्य में होता है? इक्कीस ट्वेंटी वन। लहसुन का सर्वाधिक उत्पादन कौन से राज्य में होता है? तो ये राजस्थान में होता है। समझ गए भाई, बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। विकल्प जो आपको दिए गए हैं ये आपको याद रखने हैं। वर्तमान में लहसुन उत्पादन में राजस्थान आपको सबसे आगे दिखाई पड़ता है और बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा। चाय में कौन सा एल्कलॉइड पाया जाता है? सवाल नंबर 22 है, जरूरी है। चाय में अगर हम बात करेंगे प्रमुख रूप से तो कैफीन आपको टिक करना है। चाय में कैफीन और थीन दोनों ही मिलते हैं, इसको आप याद रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा ये आपके लिए। और यहाँ पे मैंने कैफीन के विषय में लिख रखा है, जबकि चाय में थीन भी आपको मिलता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र जो है वो कहाँ पे स्थित है? उत्तर की बात करेंगे, 23 नंबर सवाल है, जवाब आपका इंदौर हो जाएगा। राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र की स्थापना 1987 में की गई थी। इसका मुख्यालय एमपी राज्य के इंदौर जिले में है। अनार का सर्वाधिक उत्पादन कौन से राज्य में होता है? उत्तर की बात करेंगे, आपका महाराष्ट्र हो जाएगा। भारत में अनार की खेती मुख्य रूप से महाराष्ट्र में की जाती है। राजस्थान, यूपी, आंध्र प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, कर्नाटक, गुजरात, यहाँ पर भी थोड़ा बहुत होता है, जरूर ध्यान रखिए। भारतीय राष्ट्रीय भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, इसकी स्थापना कब हुई थी? 25 नंबर है। उत्तर की बात करेंगे 1905 आपका सही हो जाएगा। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा संस्थान के नाम से लोकप्रिय है। इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1905 में की गई थी। इसका मुख्यालय पूसा दिल्ली में है। तो जरूर ध्यान रखें, इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए, ठीक है भाई। तो ये आज के सवाल थे जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए हैं तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। इसके अतिरिक्त अगर आपने अभी तक अनअकैडमी ज्वाइन नहीं किया है तो जरूर ज्वाइन कर लें। नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है जहां से आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और वहां पर आप मेरी पेड क्लास भी ज्वाइन कर सकते हैं। हमने वहां पर आपको जो भी पढ़ाया है उसकी रिकॉर्डिंग आप देख सकते हैं और आने वाले जो भी बैच होंगे उनके लिए एनरोलमेंट कर सकते हैं। अपने सिलेबस के अनुसार पढ़ाई कर सकते हैं, अपने डाउट्स आप क्लियर कर सकते हैं, बहुत सारे नोट्स प्राप्त कर सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है भाई। तो कोड आपको अप्लाई करना है Deepak Singh Y T ten plus के लिए। बाकी हम आपसे मुलाकात करेंगे बहुत जल्द किसी नए वीडियो के साथ। अभी के लिए इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद, बाय बाय।